Welcome to mitaksh mom and recipe. अगर आपके घर में भी ना रोज़ रोज़ मेहमान आते हैं और आप चाय बना बना कर थक जाते हैं ना, तो आप इस तरह का नाश्ता बना कर रखिए ना कि मेहमान ये खाने के बाद चाय मांगे ही ना। तो चाय बनाने की तो झंझट ही ख़त्म। और ये नाश्ता ऐसा है कि आप इसे एक बार बनाएंगे और एक महीने तक स्टोर करके रखेंगे, तो इससे भी एक फ़ायदा होगा कि आपको रोज़ रोज़ कुछ नाश्ता नहीं बनाना। और साथ में ये देखने में इतना अट्रैक्टिव लगेगा कि सबका मन ललचाएगा और पूछेंगे कैसे बनाया। तो चलिए इसे बनाने की recipe जान लेते हैं, जिसके लिए आपको केवल तीन चीज़ें लेनी हैं, जैसे मैदा, दो कप मैदा लिया है और एक तिहाई कप यानी कि एक चौथाई से थोड़ा ज़्यादा हमने लिया है ऑयल या घी, कुछ भी ले सकते हैं। और उसे अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद पानी डालकर अच्छा सा थोड़ा गीला सा डो बनाकर रेडी कर लेना है। डो बन जाए ना तो उसके बाद आपको उसकी एक लोई बनानी है और लोई छोटी-छोटी से कट करनी है, जितनी हम छोटी पूड़ियाँ बनाते हैं ना उस तरह से। और उसकी पूड़ी बेल लेनी है। पूड़ी को चारों तरफ से ऐसे कट करना है और फिर बीच में इस तरह से कट लगाते जाना है। बहुत सारे कट लगाएंगे यानी कि बहुत सारे लेयर बनाएंगे और उसके बाद इसे इस तरह से मोड़ देंगे। इसको दो बार इस तरह मोड़ेंगे और इसे फिर से घुमाएंगे और वापस इसे मोड़ कर अच्छे से जोड़ देंगे ताकि ये टूटे ना। और बस ये हमारा लच्छेदार जो snacks है ये बनकर रेडी हो जाएगा। इसी तरह से हमें सारे बनाकर रेडी कर लेने हैं। उसके बाद हमें इसकी चाशनी बनानी है, जिसके लिए हमने दो कटोरी चीनी ली है और एक कटोरी पानी, और इसे अच्छे से उबाल लेना है। जैसे ही इसमें उबाल आने लगे ना तो आपका गैस का फ्लेम धीमे करना है और इलायची पाउडर पीस कर पीस कर इसमें डाल देना है और बस गैस को बंद कर देना है। इसे अच्छे से मिक्स करके साइड में रख दें। अब कढ़ाई को गरम कर लें मीडियम फ्लेम पे और हमने जो snacks बनाया है ना layered वाला, इसे एक एक करके डाल दें। एक साथ बहुत सारा मत डालिएगा क्योंकि जब ये सेकते हैं ना तो ये थोड़ा फूल कर बड़ा हो जाता है और बहुत सारी स्पेस इसके लिए चाहिए। तो इस तरह से हम इसके इसको डाल देंगे और मीडियम फ्लेम में और थोड़ी हाई फ्लेम करके हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। बहुत ही कुरकुरा बनकर रेडी होगा और इसकी सारी लेयर निकल कर आएंगी। तो ये नाश्ता आपके लिए बहुत ही अच्छा है, बनाने में बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसमें बहुत ही कम सामान लगता है। केवल तीन चीज़ें ही लगती हैं और ये recipe बनकर रेडी हो जाएगी। बस इसे निकालना है और फ्राई करने के बाद आपको चाशनी में डालकर बस पाँच मिनट डिप करना है और उससे भी निकाल लेना है। बस ये बनकर रेडी हो गया है। आप इसे डिब्बे में भरकर रख दें और जब भी मेहमान आए तो इसे इस तरह से सर्व करें। और हाँ, recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें इसी तरह की ढेर सारी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।